पूरे देश में क्रोना का ग्राफ गिर रहा है। ऐसे में उम्मीद की जाए रही है कि हमाचल प्रदेश में भी स्थिती में सुधार होगा। मुखे मंत्री जैराम ठाकोर ने कहा कि हिमाचल में भी ग्राफ लगभग फ्लैट हो गया है। कोरोना संक्रमन के जितने मामले आ रहे हैं लगभग उतने ही लोग ठीक भी हो रहे हैं। प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी से वीडियो कॉन फेंसिंग पर चर्चा के बाद पत्तरकारों से अनौपचारिक बात करते हुए जैराम ठाकोर ने कहा कि हिमाचल में भी स्थीती में सुधार हो रहा है। अज तो जिन जिलों को बोलने का मौका मिला उन जिलों ने बोला जहां संक्रमन ज्यादा था और संक्रमन ज्यादा होने के साथ में उनने कुछ इनिशेटी भी दिये थे और जो पूरे देशवर्ट के बहुत सारे जिलों में लागू करने के रिश्टी से परान मंत्री जिन आज उसमें चर्चा में शामिल नहीं हो पाया लेकिन अच्छी बैठक हुई बहुत सार तक चर्चा उसमें हुई और पुरे देश वर में कोबीट का ग्राफ बिल्कुल अब जो है बिल्कुल निचे की तरफ आता जा रहा है लगबग हर पर देश में तो ऐसी सुर्थ में हम भी उमीद करते हैं हिमाचल प्रदेश में पिछले कुछ जिनों से ऐसी स्थिती चल रही है कि हम बिल्कुल फ्लैट जितना रिकावर हो रहा है उतने ही लगबग एक्टिव केसी पिछले दो-तिन दिनों में आये हैं आलांकि उससे कम आये तो मैं उमीद करता हूं कि अब हि देश के कुछ राजियों में जहां स्थिती खराब है वहां प्रधान मंत्री ने कुछ सुझाव दिये हैं इन सुझावों पर हम भी अमल कर सकते हैं अब उमीद की जा रही है कि हिमाचल में पीकाने के बाद अब धीरे-धीरे मामलों में कमी होगी एटीव भारत के लिए श